दोस्तों, आज के वीडियो में आप लोगों के साथ पांच ऐसे आइडियाज शेयर करने वाला हूं जिनको कि कोई भी महिला पीरियड्स के बाद अगर सही तरीके से फॉलो कर लेती है तो किसी भी कंडीशन में उसके कंसीव करने के जो चांसेस है हंड्रेड परसेंट तक इंक्रीज हो सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Alok fitness ideas में। दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको इसका पूरा फायदा मिले। वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फेसबुक और व्हाट्सएप पे, ताकि हर कोई इसका फायदा उठा सके। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर एक है फर्टिलिटी मसाज। देखिए क्या होता है कि फर्टिलिटी मसाज के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। अगर आपकी ट्यूब में ब्लॉकेज है, आपकी एग की क्वालिटी अच्छी नहीं है, ओवुलेशन टाइम पे नहीं होता है, या फिर एंडोमेट्रियम ठीक तरीके से नहीं बनती है, पीसीओडी पीसीओएस की समस्या है, तो किसी भी कंडीशन में अगर आप फर्टिलिटी मसाज करते हैं तो इसका जो बेनिफिट है आपको ज़रूर मिलेगा। फर्टिलिटी मसाज कैसे करनी है मैंने पूरा एक वीडियो बनाया हुआ है, आप मेरी वीडियो को ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख लीजिए, उसमें आप पूरी तरीके से सीख जाएंगे कि कैसे मसाज की जाती है। और फिर उसको आप पीरियड खत्म होने के अगले दिन से शुरू कर दें और अपने पीरियड के दसवें दिन पे इसको बंद कर दें। दिन के बाद से ओवुलेशन पीरियड शुरू हो जाता है और इस दौरान आपको फर्टिलिटी मसाज नहीं करनी है। सिर्फ पीरियड खत्म होने के अगले दिन से लेकर के पीरियड के दसवें दिन तक ही आपको मसाज करनी है। नंबर दो है इंटरमिटेंट फास्टिंग। देखिए इंटरमिटेंट फास्टिंग क्या होती है, जिसमें कि आपको 16 घंटे की फास्टिंग करनी होती है। जैसे कि शाम के वक्त जब सूरज ढल जाता है, सनसेट हो जाता है, तो उसके बाद से आपको खाना नहीं खाना होता है। मान लीजिए शाम के छह बजे सनसेट हुआ और आपने खाना नहीं खाया, अगले दिन सुबह 10 बजे जब आप ब्रेकफास्ट करेंगे तो ये करीब 16 घंटे की आपकी फास्टिंग हो जाएगी। इसके बेनिफिट ये है कि सबसे पहले जब आप भूखे पेट सोने जाते हैं तो आपका जो शरीर है इसको पूरा पूरा मौका मिलता है अपने आप को हील करने का। तो ऐसे में जितनी भी बीमारियां हैं उससे शरीर खुद ब खुद रिकवर करने लग जाता है, उनको खुद ही खाना शुरू कर देता है। तो सबसे पहला बेनिफिट ये है। दूसरा ये है कि आपके जो भी हॉर्मोन्स है वो बूस्ट होना शुरू हो जाएंगे, बॉडी में जितने भी एक्स्ट्रा हॉर्मोन्स है वो डिटॉक्स हो जाएंगे। इससे आपको कंसीव करने के जो चांसेस हैं वो करीब 100% तक इंक्रीज हो जाते हैं। इसके साथ साथ अगर आप फैट लॉस करना चाहते हैं, वेट लॉस करना चाहते हैं तो भी आपको काफी बेनिफिट दिखने वाला है। इसके साथ साथ आपको अपनी बॉडी में काफी ज्यादा चेंजेस पहले महीने से दिखने शुरू हो जाएंगे। तो 16 घंटे की इंटरमिटेंट फास्टिंग को आप जरूर फॉलो करें। नंबर तीन है डाइट। देखिए डाइट में हमेशा आपको एक चीज़ ये ध्यान रखनी है, जितनी भी आप डाइट लेंगे, ब्रेकफास्ट है, लंच है या फिर शाम का जो खाना आप खाएंगे, उसमें कोशिश ये करने की हर डाइट में थोड़ा-थोड़ा प्रोटीन का सोर्स आपको ऐड करना है। अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो एग, चिकन, फिश सारी चीज़ें ले सकते हैं।
और अगर आप वेजिटेरियन हैं तो पनीर, दही, इसके साथ में सोयाबीन, ऐसी चीज़ों को आप अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें, जिससे कि आपको प्रोटीन अच्छा रहेगा आपकी डाइट में और ये हेल्प करेगा आपकी एग की क्वालिटी को इम्प्रूव करने में। इसके साथ साथ एक चीज़ आपको ये ज़रूर ध्यान रखने की, अगर आप वेट लॉस या फैट लॉस कर रहे हैं तो ऐसे में लंच से पहले आपको वेजिटेबल सैलेड ज़रूर लेना है। जो भी आपके सीजनल वेजिटेबल्स आपके पास अवेलेबल है उनका सैलेड ज़रूर बनाएं और लंच से करीब आधे घंटे पहले उसको ज़रूर खाएं। वहीं अगर आप वेट लॉस फैट लॉस नहीं कर रहे हैं तो ऐसे में आपको वेजिटेबल सैलेड की जगह आप फ्रूट सैलेड भी ले सकते हैं। जो भी सीजनल फ्रूट आपके पास अवेलेबल है उनका सैलेड बना के लंच से आधे घंटे पहले जरूर खाएं। नंबर चार है कुछ ऐसी चीज़ें जो कि आपके हॉर्मोन्स को ख़राब करती हैं, जैसे कि फास्ट फूड, जंक फूड, चीनी से बनी हुई चीज़ें या फिर चीनी का किसी भी तरीके से आपको इस्तेमाल नहीं करना है। तो अगर आप फास्ट फूड, जंक फूड और चीनी का इस्तेमाल रोक देते हैं तो इससे भी आपके जो हॉर्मोन्स बैलेंस रहेंगे और बूस्ट होंगे। दूसरी चीज़ क्या है कि मोबाइल का इस्तेमाल। देखिए, मोबाइल का आप देर रात तक इस्तेमाल करते हैं, इससे जो निकलने वाली रेडिएशन है इससे भी एक तो आपका स्ट्रेस बढ़ता है, दूसरा आपके हार्मोन्स इम्बैलेंस होते हैं, आपकी नींद पूरी नहीं हो पाती है। तो मोबाइल का इस्तेमाल जो है, जैसे कि आप 10 बजे सोते हैं तो कम से कम 2 घंटे पहले मोबाइल को बंद करके रखते हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो इससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी अपने हार्मोन्स को बूस्ट करने में, अपने आप को स्ट्रेस फ्री रख पाएंगे, एक अच्छी नींद ले पाएंगे। तो इन चीज़ों को भी अपने डेली रूटीन में जरूर शामिल करें। नंबर पाँच है फिजिकल रिलेशन। देखिए क्या होता है कि अक्सर आप लोगों के माइंड में एक चीज़ सेट रहती है कि हम ओवुलेशन के दौरान ही रिलेशन में रहेंगे, जिससे कि स्पर्म और एग अच्छे से मिल पाएंगे, जबकि ये आपकी बहुत बड़ी भूल है। देखिए आपको एक चीज़ बताता हूँ कि रिलेशन के बाद जब स्पर्म डिस्चार्ज होता है, स्पर्म बॉडी में एंटर करता है, तो उसको एग तक पहुंचने में करीब 22 से 24 घंटे का टाइम लग जाता है। तो अगर आप मान लीजिए आपने ओवुलेशन का वेट किया, आज ओवुलेशन हो रहा है, तो आप आज रिलेशन में रहेंगे तो तब तक तो 24 घंटे में आपका एग ही ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए सबसे अच्छा तरीका यह है कि पीरियड्स ख़त्म होने के बाद से ही एक एक दिन छोड़ करके रिलेशन में रहना शुरू करें, जिससे कि स्पर्म पहले से ही बॉडी में मौजूद रहेगा। तो जैसे ही एग रिलीज होता है स्पर्म अंडे में आसानी से एंटर कर जाएगा, उसको फर्टिलाइज कर पाएगा। तो इसीलिए आपको जो है पीरियड्स खत्म होने के बाद से रिलेशन में रहना है और एक एक दिन छोड़ करके रिलेशन में रहना है, क्योंकि स्पर्म की जो लाइफ है वो बॉडी में चार से पाँच दिन तक भी रह सकता है। तो आपके लिए सबसे अच्छा तरीका यही रहेगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में जो पांच टिप्स मैंने आप लोगों के साथ में शेयर की हैं, उम्मीद है आप लोगों को सारी समझ में आ गई होंगी। वीडियो अच्छा लगा है तो उसको लाइक करें, शेयर कर दें और इन सारी टिप्स को आज से ही फॉलो करना शुरू करें, आपको रिजल्ट बहुत जल्द मिलेगा। इसके अलावा आपकी कोई और प्रॉब्लम है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके साथ साथ हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लें, वहाँ पे भी हम शॉर्ट वीडियोस डालते रहते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।